नवरात्री का तीसरा दिवस, दुर्गा माता के तीसरे स्वरूप, माता चंद्र घंटा का गायन पुजन होता है। माता चंद्र घंटा के मस्तक पर घंटे के आकार का चंद्र दिखाया जाता है। चंद्रमा शीतलता शांति का प्रतीक है और घंटा ज्यान योक्त स्थिती का प्रतीक है बुद्धी में आत्म ज्यान आदी मध्यानत का ज्यान और इसलिए माता का गायन पुजन शीतलता और ज्यान योक्त स्थिती के लिए होता है भन्ता बुद्धी के शक्ति शाली स्थीति को दर्शाता है माता की सीहों पर सवारी है सीहों पर सवारी निर्भैता का प्रतीक है अपने परवींद्रियों पर कंट्रोल और इसलिए बाहर की परिस्थिति पर कंट्रोल यह दर्शाता है माता के हाथ में अस्त्र शस्त्र दिखाय जाते हैं दस हाथ और सभी हाथों में ज्यान युक्त अस्त्र ज्यान युक्त स्थिती का प्रतिक है अस्त्र शस्त्र जैसे तीर, तलवार, खड़क, त्रिशोल यह सभी दर्शाते हैं कि माता के मन में बुद्धी में शक्तिशाली ज्यान और इसलिए शक्तिशाली स्थिती है कब पुष्पु न्यारेपन और प्यारेपन के स्थिती का सूच चक है शिव के साथ योग-योगत स्थिती, शिव की प्यारी और इसलिए इस दुनिया से न्यारी हाथ में माला, माला मतलब नेरंतर, शिव के साथ योग-योगता वस्था और ज्यान मतलब ज्यान योगता वूच स्थिती, तो माता चंद्रगंटा का आज के दिन हम गायन पुजन करेंगे और उनका आवान भी करेंगे अपनी स्थिती को माता चंद्रगंटा के स्थिती के जैसा बनाएंगे तो हम भी माता चंद्रगंटा के जैसा शिव के साथ योग-योगत स्थिती में रहेंगे मन बुद्धी में ज्ञान समाया हुआ बुद्धी में आत्म ज्ञान, परमात्म ज्ञान, हदी मत्य अंतका ज्ञान और इसलिए शक्ति शाली स्थिती, उचे दे उचे स्थिती, शीतलता शान स्थिती, ज्ञान योगत स्थिती, तो आज सारा दिन माता चंद्रधन्टा का दायन पुजन भी करेंगे उनके महिमा भी करेंगे और साथ साथ उनके जैसे बनेंगे भी ओम शंति